नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज की प्रकाशित खबरों में एक बहुत ही महत्वपूर्ण खबर आई थी जो आपके साथ शेयर करना आवश्यक समझा मैंने। आप देख सकते हैं दैनिक भास्कर अलवर अठारह सात दो हज़ार इक्कीस का ये पेपर है और आईसीएमआर ने चेताया मास्क ही बचाएगा, तीसरी लहर अगस्त में संभव, रोज एक लाख मरीज आएंगे। अभी हम कोरोना की दूसरी लहर से भी पूर्ण रूप से नहीं निपट पाए हैं और तीसरी लहर की आशंका जताई जा रही है। आइए देखते हैं तीसरी लहर में क्या होगा, थोड़ा डिटेल में हम इसको एक बार पढ़ लेते हैं। कोरोना की दूसरी लहर अभी खत्म नहीं हुई कि देश में संक्रमण की तीसरी लहर का खतरा मंडरा रहा है। आईसीएमआर में महामारी विज्ञान और संक्रामक रोगों के प्रमुख डॉक्टर समीरन पांडा ने आशंका जाहिर की कि तीसरी लहर अगस्त में आएगी, तब हर रोज़ एक लाख तक मरीज मिल सकते हैं यदि वायरस में परिवर्तन नहीं हुआ तो। जो स्थिति पहली लहर के दौरान थी वैसी ही अगस्त में होगी, पर वायरस परिवर्तित हो गया तो स्थिति भयावह हो जाएगी। आप तो जानते हैं कि इसकी स्ट्रेन में परिवर्तन होता रहता है, अगर वो चेंज होता है तो काफ़ी संभावना है कि लोगों के ज़्यादा नुकसान हो सकता है। इधर राजस्थान में भी बढ़ने लगे रोगी, बयालीस नए संक्रमित। तीसरी लहर की आशंका के बीच प्रदेश में कोरोना फिर बढ़ने लगा है। शनिवार को बयालीस नए रोगी मिले। वहीं तीन जिले फिर से सक्रिय होने के संकेत दे रहे हैं। जयपुर में बारह, उदयपुर में नौ और अलवर में आठ नए रोगी मिले। बाकी सभी जिलों में पाँच से कम रोगी मिले। प्रदेश में दो लोगों की मौत हुई। हालांकि रात की खबर यह है कि पिछले नौ अप्रैल यानी चार सौ पैंसठ दिन बाद एक्टिव रोगी 500 के नीचे आए हैं। अब एक्टिव रोगी चार सौ छियानवे हैं। तो साथियों, आपसे उम्मीद करता हूं कि आप इस खबर को देखते हुए जो कोविड नाइन्टीन की गाइडलाइन है उनका पालन करेंगे और अपने आप को और अपने परिवार को सुरक्षित रखेंगे। अगर आपको ये न्यूज़ अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching this video.